हम हिंदू शब्द का उपयोग करते हैं, हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र ऐसा कहते हैं। इसको लेकर भ्रम पैदा करने वाले लोग हैं, इसलिए जानना चाहिए। हिंदुत्व एक ऐसा शब्द है जिसके अर्थ को पूजा से जोड़कर संकुचित किया गया है, लेकिन संघ में, संघ की भाषा में उस केवल पूजा खानपान तक मर्यादित संकुचित अर्थ में उसका प्रयोग नहीं होता। वास्तविकता में और हमारी मान्यता में वह शब्द अपने देश की पहचान को अध्यात्म आधारित उसकी परंपरा के सनातन सातत्य तथा समस्त मूल्य संपदा के साथ अभिव्यक्ति देने वाला एकमात्र शब्द है। इसलिए संघ मानता है कि यह जो शब्द है हिंदू, भारतवर्ष को अपना मानने वाले, उसके संस्कृति के वैश्विक और सार्वकालिक मूल्यों को आचरण में उतारना चाहने वाले तथा यशस्वी रूप में ऐसा करके दिखाने वाली उसकी पूर्वज परंपरा का गौरव मन में रखने वाले सभी 130 करोड़ समाज के बंधुओं को लागू होता है। हम ऐसा मानते हैं। उस शब्द के विस्मरण से हमको एकात्मता के सूत्र में पिरोकर देश व समाज से बांधने वाला बंधन ढीला होता है। हिंदू भाव को जब जब भूले आई विपद महान, भाई टूटे धरती खोई मिटे धर्म संस्थान। ये इतिहास है अपने देश का। और इसलिए हम देखते हैं कि जो इस समाज को तोड़ना चाहते हैं वो इस शब्द के टीका टिप्पणी से ही शुरू करते हैं। हम हिंदू नहीं है, इस बात को पहले फैलाते हैं। हमारी जो छोटी पहचान है हमारी, हमारा देश विविधता से युक्त देश है, तो अनेक जाति पंथ प्रांत भाषा हमारी ही है। एक ही हमारे बड़ी पहचान की अभिव्यक्ति के रूप में ये सारे आए हैं। पहले से यहां पर थे, कुछ बाहर से आ गए, वो भी इसका हिस्सा बन गए। ये सारी हमारी छोटी पहचान है, हमारी विविधता है। हिंदू विचार में ऐसी सब विश्वभर की विविधताओं का स्वीकार और सम्मान है, पूर्ण स्वीकार है, पूर्ण सम्मान है। परंतु इन विविधताओं को वो लोग बताते कि आप लोग केवल विविध प्रकार के लोग नहीं हो, आप लोग अलग-अलग प्रकार के लोग हो। डाइवर्सिटी को वो सेपरेटनेस बताते हैं, क्योंकि बीइंग डिफरेंट का अधिकार उनके पास नहीं है। हम बीइंग डिफरेंट को मानने वाले लोग हैं, लेकिन वो डिफरेंस को सेपरेटनेस बताते हैं। हाथ की उंगलियां अलग होती है, एक उंगली दूसरी जैसी नहीं होती, हाथ पैर जैसा नहीं होता, चेहरा पीठ जैसा नहीं होता, लेकिन एक ही शरीर का अंग है। इस अलग-अलग रूप को वो लोग अलगाव का मूल बनाते हैं, उल्टी पट्टी पढ़ाकर।
और समाज में झगड़ा उत्पन्न करते हैं। वास्तविक में हम देखते हैं कि हिंदू ये किसी पंथ संप्रदाय का नाम नहीं है, किसी एक प्रांत का उपजाया अपना शब्द नहीं है, किसी एक जाति की बपौती नहीं है, किसी एक भाषा का पुरस्कार करने वाला शब्द नहीं है। यह इन सब विशिष्ट पहचानों को कायम, स्वीकृत व सम्मानित रखते हुए भारत भक्ति के तथा मनुष्यता की संस्कृति के विशाल प्रांगण में सबको बसाने वाला, सबको जोड़ने वाला शब्द है। इस शब्द पर किसी को आपत्ति हो सकती है। आशय अगर समान है मन में तो दूसरे शब्द का उपयोग करने पर हमको कोई आपत्ति नहीं, परंतु इस देश के एकात्मता के व सुरक्षा के हित में इस हिंदू शब्द को आग्रह पूर्वक अपनाकर उसके स्थानीय से लेकर तो वैश्विक तक, हिंदू शब्द अपना स्थानीय शब्द भी है, वो हम सबको भारत के लोगों को लागू होता है, लेकिन हिंदू शब्द ऐसा है जिसमें विश्व मानवता का भी अंतर्भाव हो सकता है। और इसलिए इन सब अर्थों को मन में कल्पना में रखकर संघ चलता है। और इसलिए जब हम कहते हैं कि हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र है, तो इसके पीछे हमारी कोई राजनीतिक संकल्पना नहीं है, सत्ता केंद्रित संकल्पना नहीं है कि केवल हिंदुओं, हिंदू जो अपने आप को कहता है या दुनिया जिसको हिंदू मानती है उसी का रहेगा, बाकी सब बाहर, ऐसा नहीं है। अपने राष्ट्र का स्व हिंदुत्व है। हम हिंदू है यानी क्या है? यह एकमात्र बात है सारे विश्व की विविधताओं का पूर्ण स्वीकार और सम्मान, समस्त राष्ट्र जीवन के सामाजिक, सांस्कृतिक, इसके लिए उसके समस्त क्रियाकलापों को दिग्दर्शित करने वाली, करने वाले मूल्यों का व उनकी व्यक्तिगत, पारिवारिक, व्यावसायिक और सामाजिक जीवन में अभिव्यक्ति का नाम हिंदू इस शब्द से निर्देशित होता है। मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्टवत आत्मवत सर्वभूतेषु यह पश्यति स पंडिता। ये कहाँ की मान्यता है? ये भारत की मान्यता है। भारत के सब पंथ संप्रदायों की, भारत के सब जाति वर्गों की, भारत के सब भारतीय भाषा भाषिकों की यही मान्यता है। और भारत के बाहर के संप्रदाय भाषा को लेकर यहां रहने वाले लोगों में भी, क्योंकि वो भारतीय पूर्वजों के वंशज है, ये बात उतरी है, उनको पहचानना चाहिए, क्योंकि ये कुछ छोड़ना नहीं पड़ता आपको। आपको हम हिंदू कहते हैं तो आपको कुछ नहीं छोड़ना पड़ता, आप अपने आप को हिंदू कहते हैं तो आपको कुछ नहीं छोड़ना पड़ता। केवल हमारी भाषा, हमारा पंथ संप्रदाय, हमारा प्रांत, इसी का वर्चस्व रहे देश में, बाकी सब गौण हो जाए, ऐसी जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो छोड़नी पड़ती है।
मन से हम दूसरों से अलग है, हमको अलग रहना है, ये अलगाववाद छोड़ना पड़ता है। मन से हम ही सही बाकी सब गलत, ये कट्टरपन छोड़ना पड़ता है। उस कट्टरपन के चलते आई हुई मतांतरण जैसी गतिविधियों को छोड़ना पड़ता है। और इन बातों की, इन विविधताओं को अलगाव बनाकर हम लोगों को भड़काने का सतत उद्योग करने वाले लोगों से हमको बच के रहना पड़ता है, द्वेष सिखाने वालों से बच के रहना पड़ता है।